Hello friends, welcome to my channel building design softwares. तो लास्ट वीडियो में हमने देखा AEC extended में से वॉल एंड फोलिएज का ऑप्शन। तो इस वीडियो में हम देखेंगे Railing का ऑप्शन। दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर के हर एक टॉपिक मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उसके लिए आप सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon so आपको वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो हम स्टार्ट करते हैं Railing से। तो आपको AEC extended में जाना है, उसमें Railing का ऑप्शन। तो सिंपली आपको ऐसे ड्रैग करके ड्रॉ करना है। यहाँ पे Railing के ऑप्शन है pick railing path, segments, respect corners, ये हम बाद में देखने वाले। अभी यहाँ पे ऑप्शन है लेंथ का, तो आप लेंथ जो है ओवरऑल Railing की यहाँ से चेंज कर सकते हो। फिर यहाँ पे ऑप्शन है टॉप रेल का। टॉप रेल यानी ऊपर का पोर्शन है, तो उसको आपको राउंड शेप चाहिए या स्क्वायर शेप चाहिए, उसका जो प्रोफाइल है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। फिर यहाँ पे डेप्थ का ऑप्शन है, आपको उसकी डेप्थ कितनी चाहिए वो आप रख सकते हो। फिर विड्थ कितनी चाहिए एंड हाइट है यहाँ पे टॉप रेल के, टॉप रेल के हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पे ऑप्शन है लोअर रेल का, ये वाला जो पोर्शन है वो लोअर रेल का है, उसका भी प्रोफाइल हम राउंड चाहिए या स्क्वायर चाहिए वो रख सकते हैं। फिर डेप्थ उसकी कितनी रखनी है वो आप चेंज कर सकते हो, विड्थ कितनी रखनी है वो ऑप्शन है। फिर यहाँ पे नीचे ऑप्शन है पोस्ट का। पोस्ट यानी ये जो है साइड का जो पोर्शन है वो पोस्ट का पोर्शन है, तो उसका भी प्रोफाइल आप चेंज कर सकते हो, राउंड या स्क्वायर। फिर उसकी डेप्थ चेंज कर सकते हो, विड्थ चेंज कर सकते हो। एंड यहाँ पे एक्सटेंशन है, अगर वो आपको ऊपर की तरफ ज़्यादा रखना है तो आप एक्सटेंशन से कम या ज़्यादा कर सकते हो। फिर यहाँ पे नीचे ऑप्शन है fencing का। तो fencing में यहाँ पे टाइप है, आपको Railing की fencing कैसे चाहिए। पिकेट्स यानी ये जो दो दिख रहे हैं आपको सेंटर में वो पिकेट्स कहते हैं उसको। और अगर आपने यहाँ पे सॉलिड फिल कर दिया तो वो पूरा सॉलिड हो जाएगी, उसकी fencing पूरी पैक हो जाएंगी। तो जो चाहिए आप रख सकते हो। पिकेट्स रखा तो पिकेट्स के ऑप्शन आपको विजिबल हो जाएंगे, और अगर आपने सॉलिड फिल रखा तो उसके ऑप्शंस विजिबल हो जाएंगे। तो अभी हम देखते हैं पिकेट्स। तो पिकेट्स में भी आपको प्रोफाइल चूज करने का ऑप्शन है, यहाँ पे राउंड या स्क्वायर। फिर उसकी डेप्थ आप चेंज कर सकते हो, कम या ज़्यादा, विड्थ चेंज कर सकते हो। फिर यहाँ पे एक्सटेंशन है एंड यहाँ पे बॉटम ऑफसेट है। तो अगर आपको नीचे से उसकी लेंथ कम या ज़्यादा एडजस्ट करनी है और ऊपर से करनी है तो एक्सटेंशन का ऑप्शन है, एंड बॉटम ऑफसेट तो वो नीचे का ऑप्शन है। फिर यहाँ पे हम सॉलिड फील का ऑप्शन देखते हैं। तो उसमें सॉलिड फील में उसकी थिकनेस हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर टॉप ऑफसेट तो वो ऊपर से कम हो जाएगा, बॉटम ऑफसेट में नीचे से कम या ज़्यादा कर सकते हो आप। फिर लेफ्ट ऑफसेट है, लेफ्ट साइड से कम हो जाएगा एंड राइट ऑफसेट में राइट ऑफसेट का कम हो जाएगा। तो यहाँ पे हम पिकेट्स रखेंगे।
तो ये हो गए Railing के ऑप्शन। अगर हम ऊपर के साइड जाते हैं तो यहाँ पे लोअर रेल और पोस्ट के उधर एक बॉक्स दिखाई दे रहा है आपको येलो कलर का, तो वो जो है स्पेसिंग के ऑप्शन है, लोअर रेल की स्पेसिंग, पोस्ट की स्पेसिंग। तो लोअर रेल की स्पेसिंग देखते हैं हम। अगर उस पर क्लिक किया तो यहाँ पे काउंट का ऑप्शन है, तो लोअर रेल यानी ये वाला पार्ट, तो उसके हम काउंट्स बढ़ा सकते हैं टू थ्री, आपको जो जितने चाहिए उतने आप रख सकते हो। फिर ये जो है spacing, start offset, end offset, वो ऑप्शन उसके लिए विजिबल नहीं है। तो यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट है, अगर आपको सेंटर्स पे चाहिए या एजेस पे चाहिए तो वो आप चेंजेस कर सकते हो। इससे क्या होगा, Railing की डिजाइन आप बना सकते हो। फिर यहाँ पे लिखा है फोर ऑब्जेक्ट्स जो है लोअर रेल के हमने ले लिया है एंड वो उतने उतने डिस्टेंस पे बिटवीन the centres adjust हो गया है। तो ये ऑप्शन है, हम उसको क्लोज कर देंगे या आप उसको कैंसिल भी कर सकते हो वन या टू रख के। अभी हमने पोस्ट का ऑप्शन ले लिया है, उसके स्पेसिंग पे क्लिक किया तो उसमें भी हम उसके काउंट्स बढ़ा सकते हैं जितने चाहिए उतने। पोस्ट स्पेसिंग के उसमें start offset and end offset, तो यहाँ पे उसके भी ऑप्शन है। तो ये जैसे लेफ्ट एंड राइट का ऑफसेट है वैसे ये ऑप्शन है उसके लिए पोस्ट स्पेसिंग। उसके भी हम एजेस एडजस्ट कर सकते हैं सेंटर्स में या एजेस पे। फिर यहाँ पे पिकेट का ऑप्शन है, तो उसके भी काउंट हम बढ़ा सकते हैं वन टू थ्री। और बाकी ऑप्शन उसके लिए विजिबल नहीं है, spacing, start offset, end offset, और एजेस पे चाहिए या सेंटर्स पे चाहिए, जैसे चाहिए वैसे हम डिजाइन तैयार कर सकते हैं। तो ऐसे हम एडजस्टमेंट कर सकते हैं Railing में, उसके काउंट्स भी बढ़ा सकते हैं। फिर अभी यहाँ पे पिक Railing पाथ, तो उसके लिए हमें एक पाथ चाहिए, तो हम स्प्लाइंस में जाएंगे और कोई भी एक पाथ ड्रॉ कर लेंगे। सपोज हमने अभी एक रेक्टेंगल ले लिया। अभी ये जो है जैसा उसके हमने एडजस्टमेंट किए है वैसे ही Railing यहाँ पे इस पाथ पे आ जाएंगी। तो आप न्यू फाइल लेके भी कर सकते हो रीसेट करके। यहाँ पे आपको जाना है aec extended Railing में, और फिर यहाँ पे बोलना है पिक Railing पाथ और इस पाथ को क्लिक करना है। तो अभी ये कुछ इस प्रकार दिख रहा है। यहाँ पे हम अभी सेगमेंट्स इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये जो सेगमेंट्स का ऑप्शन है, जब हम कोई पाथ पिक कर लेंगे तभी ये विजिबल हो जाएगा। तो ऐसे आप सेगमेंट्स बढ़ा सकते हो, वैसे उसका शेप आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको रिस्पेक्ट कॉर्नर्स करना है ताकि जो हमारा शेप है उसके अकॉर्डिंग ये Railing का शेप हो जाएगा।
तो ये जो नीचे के प्रोफाइल्स है उसमें आप चेंजेस कर सकते हो। तो ये हो गया Railing का ऑप्शन। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहेगा। मेरे नेक्स्ट वीडियो पे हम देखेंगे different designs of railing. So मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए keep practicing and don't forget to like, subscribe and share.